भारतीय railways के पूरे नेटवर्क के अंदर रोजाना के बेसिस पे 23.5 मिलियन लोग या 2 करोड़ 35 लाख लोग ट्रैवल करते हैं। लेकिन mumbai local train के नेटवर्क की अगर हम बात करें तो यहाँ पर डेली बेसिस पे पीक में 7.5 million passengers per day travel कर रहे थे, यानी तकरीबन 75 लाख लोग। यानी अगर परसेंटेज टर्म्स में देखें तो पूरी की पूरी जनता जो भारतीय railways में ट्रैवल कर रही है एक दिन में, उसका 30.4% पॉपुलेशन सिर्फ मुंबई और मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन में Trains के जरिए ट्रैवल कर रहा था। और जब ये डेटा नजर आता है दुनिया के सबसे ज़्यादा heavily used passenger railway system का, तब एक आइडिया आता है कि कितना ज़्यादा लोडेड है मुंबई का local train network. लेकिन जब ब्रिटिश ज़माने में इस नेटवर्क की शुरुआत हुई थी, तब से लेके बहुत रीसेंट तक mumbai local train network को कहीं ना कहीं पर जो वर्किंग क्लास है उसके मीडियम के तौर पर देखा जाता था, जिसके वजह से जो मुंबई रेल विकास निगम है उसने कभी भी क्वालिटी और पैसेंजर कंफर्ट या सेफ्टी इन चीज़ों के हिसाब से railways में इन्वेस्ट नहीं किया। हालांकि देखा जाए तो इनके बजट्स भी काफ़ी छोटे होते थे जो फालतू कामों में ख़राब हो जाते थे, लेकिन इसके वजह से जो मुंबई का local train network है ये कहीं ना कहीं पर unsafe passenger travel experience, overcrowding इन जैसे समस्याओं से ग्रस्त हो गया। लेकिन फाइनली अब हुआ यह है कि जो एमआरवीसी है इनको मिला है एक बहुत बड़ा बजट और मुंबई अर्बन ट्रांसपोर्ट प्लान के अंतर्गत इनको बड़े डिसीजंस लेने का हक मिला है। पिछले अगर हम कुछ सालों को देखें तो मुंबई के अंदर जितने सबर्बन रेलवे स्टेशन हैं उनमें से कई स्टेशन का रिवैम्प हुआ है और छोटे से छोटे स्टेशन के अंदर बेसिक फैसिलिटीज आज के डेट में मौजूद है। कई स्टेशन बहुत बड़े बड़े रीडेवलपमेंट से अंडरगो होने वाले हैं और कई सारे जगहों पे अभी लाइन एक्सपेंशन का काम चल रहा है, चाहे वो रिसेंटली ओपन किया गया थाने दीवा सेक्शन हो या फिर approved sections between Kalyan and Kasara और कल्याण एंड बदलापुर। और इन चीज़ों के वजह से कहीं ना कहीं पर जो local train का नेटवर्क है उसको मदद मिलेगी। लेकिन जो एक टूटा हुआ भाग था इस पूरे के पूरे इशू के अंदर, वो था खुद local trains. आज भी अनफॉर्चुनेटली दुनिया भर से लोग जो मुंबई में ट्रैवल करने आते हैं वो local trains को एक जॉय राइड की तरह देखते हैं, जहाँ पर खुले दरवाज़ों के साथ, खुले खिड़कियों के साथ में ऐसे ट्रैवल करना उनके लिए एडवेंचरस है, जबकि हमारे लिए नॉर्मल। और दुनिया के अंदर जो आज के डेट में स्टैंडर्ड्स है वो कहीं ना कहीं पर पीछे छूट गए थे मुंबई लोकल्स के लिए। इनफैक्ट चार पाँच साल पहले तक जो लोकल्स मुंबई के अंदर आ रही थी नई वाली नॉन एसी, उन तक में ये स्टैंडर्ड्स इंप्लीमेंट किए नहीं जा रहे थे। और इसके पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न था, चाहे Trains रिसेंट बेसिस पे, रिसेंट से मेरा मतलब है दो दशक से कुछ प्राइवेट कंपनीज क्यों ना बना रही हो, चाहे वो सीमेंस हो या बम्बार्डियर, उनके जो बेसिक डिज़ाइन है वो कहीं ना कहीं पर railways अपने हिसाब से बनाती थी और कॉस्ट कटिंग बहुत हेवीली इनके अंदर होती थी, जिसके कारण ये कोचेस कभी भी कंफर्ट नहीं ला पाए और सेफ्टी का इनके अंदर ध्यान रखा ही नहीं गया। जब एसी Trains की शुरुआत हुई मुंबई के अंदर, तब एक ट्रेन को ही शुरू करने के बाद में बहुत दिक्कतें आने के बाद में बोल दिया गया कि लोग इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। लेकिन जब ब्यूरोक्रेट्स की बातें हटाकर थोड़ा चीज़ों को पुश किया गया, जैसे जैसे मुंबई के अंदर हमको एसी लोकल्स की संख्या बढ़ते हुए नजर आई, वैसे उनकी प्रैक्टिकलिटी देखते हुए मुंबई के लोगों ने उनको यूज करना भी शुरू किया। और अभी जो स्टेप लिया गया है वो मुंबई के अंदर का अब तक का सबसे बड़ा स्टेप है local trains को अपग्रेड करने के लिए, और ये है thirty three thousand six 690 करोड़ रुपीस का MUTP phase three और थ्री अंतर्गत का लोकल ट्रेन टेंडर, जिसके अंतर्गत मुंबई में आएंगे 2856 कोचेस ऑफ वंदे metro Trains और ये होगा सात सालों में। थोड़ा समझते इसके बारे में क्या है। MUTP या मुंबई अर्बन ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट जो है ये बेसिकली एक ऐसा प्रोजेक्ट है जहां पर गवर्नमेंट मुंबई रेलवे विकास कॉर्पोरेशन के साथ में मिलकर मुंबई सबर्बन नेटवर्क को और मुंबई के कई दूसरे ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट्स को अपग्रेड कर रही है। जब vande bharat express सक्सेसफुल हुई तब हमारे रेलवे मिनिस्टर ने कहा था कि जो शहरों के अंदर लॉन्ग डिस्टेंस commute होता है लेकिन रोज के पैसेंजर्स के द्वारा, वैसे जगहों पर वंदे मेट्रो कॉन्सेप्ट को यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर ऐसी ट्रेन्स जो कि सिर्फ इंपॉर्टेंट स्टेशन पर रुकेगी, ज़्यादा स्पीड में चलेगी, अच्छा एक्सेलरेशन उनके अंदर होगा, शॉर्ट डिस्टेंस commute के हिसाब से इनकी सीटिंग होगी, उन हिसाब के ट्रेन्स को बनाने की बात यहाँ पे कही गई थी। बेसिकली यूजेस के हिसाब से ये जो फास्ट लोकल ट्रेन चलती है मुंबई में उस तरीके की होने वाली थी। और इसकी बात होने के बाद में काम शुरू हुआ इन ट्रेन्स को कहाँ पर लगाया जाए इसके बारे में। और अभी डिसाइड हुआ है कि मुंबई को 238 ऐसी ट्रेन्स मिलेगी जो कि ऑलमोस्ट पूरे के पूरे सबर्बन नेटवर्क को चेंज कर देगी, क्योंकि ये जो ट्रेन्स होंगी वो एक्चुअल में मॉडर्न दुनिया के स्टैंडर्ड वाली ट्रेन्स होगी। अब वैसे डिटेल्ड गवर्नमेंट ने अब तक बोला नहीं है ट्रेन्स के अंदर होगा क्या, लेकिन जो जो बातें हमें पता चली है अब तक आए हुए स्टेटमेंट से वो ये है कि ये पूरी तरीके से एयर कंडीशन ट्रेन होगी। दूसरी बात, इनके अंदर दरवाजे बंद होंगे, ये कंटिन्यूस वेस्टिब्यूल वाली कोचेज होंगी, यानी आप ट्रेन के अंदर एक से दूसरे कोच के अंदर पूरे ट्रेन लेंथ में ट्रैवल कर पाओगे। जो इक्विपमेंट इन ट्रेन के अंदर होगा वो अंडरस्लंग होगा। कई जो लोकल ट्रेन है उनके अंदर इक्विपमेंट जो है वो ऊपर लगाया जाता है कोचेस के अंदर ही, जिसकी वजह से वैल्यूएबल स्पेस खराब होता है। लेकिन अंडरस्लंग यानी कोच के नीचे इन इक्विपमेंट को लगाया जाएगा ताकि वो स्पेस बचाई जा सके और इंप्रूवमेंट इसके वजह से देखने मिलेगा। जो एसी लोकल्स आज मुंबई में चलती है उससे अलग ये जो ट्रेन्स होंगी वो लगेज कंपार्टमेंट को भी होस्ट करेगी ताकि मुंबई के जो छोटे बिजनेस ट्रैवलर्स है वो इनका इस्तेमाल कर पाए। यहाँ पे लेडीज कोच के साथ साथ में एक स्पेशली दिव्यांग कोच भी होगा और बेसिकली जो लोकल ट्रेन का सेटअप हमें देखने मिलता है आज के डेट में वैसा ही सेटअप ये सिमिलर होगा, मे बी बिना फर्स्ट क्लास के, क्योंकि पूरी की पूरी ट्रेन अलग तरीके की होने वाली है। ये ट्रेन जो है वो बारह बारह के कन्फिग्रेशन में बनाई जाएगी, यानी बारह कोच कन्फिग्रेशन में बनाई जाएगी और ये two thousand eight fifty six coaches है ये मिलकर टू थर्टी एट ट्रेन बनाएगी। अब दिक्कत यह है कि ये जब ट्रेन्स आएगी मुंबई के अंदर तो ये modern metro की तरह ट्रेन्स होगी, जिनको अपग्रेड करने के लिए डेपो के अंदर उनको मेंटेन करने के लिए फैसिलिटीज़ नहीं है। इसके लिए जो टेंडर दिया गया है यहाँ पर उसी में कहा गया है कि इनको मेंटेन करने के लिए वानगांव जो मुंबई के वेस्टर्न लाइन के अंदर एक आउटर स्टेशन आता है और भिवपुरी रोड जो मुंबई के सेंट्रल लाइन के अंदर एक आउटर स्टेशन आता है, यहाँ पर बड़े डेपोज बनाए जाएंगे जहाँ पर मेंटेनेंस फैसिलिटीज़ होगी इन्हीं वंदे metro Trains के लिए। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये एक इंटरनेशनल टेंडर होगा। जनरली जब भी टेंडरिंग हुए हैं लोकल ट्रेन्स के लिए वो कहीं ना कहीं पर रिस्ट्रिक्टिव थे, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा high quality high speed delivery हमें देखने नहीं मिली है। इनफैक्ट ज़्यादातर ट्रेन जो आज भी मुंबई में चलती है वो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ही बनाती है, जिसके कारण कहीं ना कहीं पर जो पी एस यू के अंदर क्वालिटी कंट्रोल देखने मिलता है वैसा ही क्वालिटी कंट्रोल railways में देखने मिलता है। क्योंकि यहाँ पर क्योंकि प्राइवेट कंपनीज आ पाएगी दुनिया भर से, तो एल्स्टॉम, बॉम्बार्डियर, सीमेंस, इन ट्रेन बनाने वाली कंपनी से हमें बिड्स आते हुए नजर आएगी जो कि मुंबई के नेटवर्क को हाई क्वालिटी की Trains देगी, जो ज़्यादा रिलायबल होगी, ज़्यादा कंफर्टेबल होगी और बेसिकली मेट्रो की तरह ही होगी। और, और अगर हम चीज़ों को देखें, चाहे वो स्टेशन अपग्रेडेशन जो रिसेंट कुछ सालों में हुआ वो हो, ट्रैक अपग्रेडेशन वाले काम हो, सीबीटी से सिग्नलिंग के अंदर अपग्रेड होने वाले काम हो, इन चीज़ों के अंदर आने वाले सात सालों के इन Trains को अगर हम देख लें तो पूरा का पूरा मुंबई का जो local train system है वो एक्चुअली ब्रिटिशर्स के जाने के बाद में हमें एक पूरा ओवरऑल के तौर पे देखने मिलेगा फर्स्ट टाइम, और ये इस शहर के लिए ज़रूरी बात है। आपको इसके बारे में क्या लगता है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। मिलेंगे अगले वीडियो में।